नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Doctor Saheb. आज हमारे साथ बैठी हैं स्किन स्पेशलिस्ट डॉक्टर ऋचा ठाकुर। सबसे पहले स्वागत है आपका मैम हमारे चैनल पर।
Thank you.
मैम, ये सफ़ेद बाल का होना, पहले एक देखा जाता था कि एक लिमिट टाइम में 40 या 35 ऐसे कुछ एज होता था जो बाल सफ़ेद होते थे, लेकिन आज के हर उम्र के लोगों में ये बाल सफ़ेद होने का जो एक ट्रेंड ही कह सकते हैं जो चला हुआ है, हर लोग इसे परेशान हैं, तो ये क्यों हो रहे हैं?
सफ़ेद बाग बाल जिन हम जिन्हें हम अपने मेडिकल टर्म में कनाइटिस बोलते हैं, इसके कारण बहुत सारे हैं और बढ़ता फैशन इसका one of the most important reason है। अभी के टाइम में बच्चे 10-12 साल की उम्र में ही पार्लर जाते हैं, स्पा कराते हैं और बाकी हेयर स्ट्रेटनिंग ये सब कराते हैं। जितना हेयर कलर कराएंगे आप अपने बालों को डैमेज करेंगे, जितना प्रोसीजर अपने बाल में कराएंगे तो वो बालों का सफ़ेद होने से बढ़ाएगा ये चीज़। हमारे पास पेशेंट आते हैं जिन्होंने कभी भी कुछ नहीं कराया था, बाल बिल्कुल स्वस्थ थे, एक बार कलर कराया उसके बाद सारे बाल पक जाते हैं, तो उसे हम नहीं कम कर सकते। तो अभी क्या टाइम उसे बढ़ा रहा है।
मैम, लोग कहते हैं कि अगर हमारे एक सफ़ेद बाल हो रहे हैं तो लोगों का कहना ये है कि उस बालों को तोड़ो नहीं, नहीं तो और भी सफ़ेद बाल होने लगे, क्या ये सच है?
इससे कोई मतलब नहीं है। एक्चुअली जब भी बाल हमारा सफ़ेद होता है उसके पीछे दो कारण होते हैं। इसमें जेनेटिक्स सबसे इम्पोर्टेंट कारण है, हमारे बाल में जो भी है वो जीन्स है। तो ज़्यादातर लोगों को हम देखने देखते हैं कि जिनका फैमिली हिस्ट्री स्ट्रांग है, कि जैसे मैटरनल या पैटर्नल साइड में अर्ली ग्रेइंग है तो उनके बच्चों को भी अर्ली ग्रेइंग होना है। या तो फिर अगर कुछ ना कुछ अंडरलाइंग बीमारी है, जैसे थायराइड के पेशेंट में अब के टाइम में बच्चे के बर्थ के टाइम में ही थायराइड टेस्ट कराया जाता है, क्योंकि जिन्हें भी थायराइड का प्रॉब्लम है तो अर्ली ग्रेइंग होगी, अगर कुछ डेफिशिएंसी है तो ग्रेइंग होगी। और हमारे जो लाइफस्टाइल अब का है उसमें कोई भी हेल्दी नहीं खाता है, कोई भी हेल्दी लाइफस्टाइल नहीं लीड कर रहा है, स्ट्रेस ज़्यादा है, तो ये सब फैक्टर है जो हमारा प्रीमेच्योर ग्रेइंग कॉज करा रहा है।
तो ये बाल का केयर करना जो अब हो चुके हैं जो सफ़ेद बाल, तो उनसे जो अभी बचे हैं उनका किस तरह से ख्याल रखा जाए जो वो ना कम से कम पके?
जो बाल पक गए हैं उसके लिए भी ट्रीटमेंट होता है। कुछ ट्रीटमेंट अब चालू हुआ है जिन्हें लंबे टाइम लगाने से जितने पे ग्रेइंग आपका रुक गया है वो रुका रहता है। तो जब भी आपको कुछ बाल का समस्या दिखे अपने Dermatologist से मिले, पार्लर पे वो डॉक्टर नहीं है उन पे भरोसा ज़्यादा ना करे, फाइनली उन लोगों को भी डॉक्टर के पास ही आना होता है। और ये चीज़ को समझना है कि जब भी आपके बाल पक रहे हैं तो उसमें आर्टिफिशियल इस्तेमाल नहीं करना है। जितना जल्दी आप हेयर कलर शुरू करेंगे तो और बाल आपके और ज़्यादा वाइट होंगे। जो भी आप मेहंदी का इस्तेमाल कर सकते हैं और वो मेहंदी ज़्यादातर कोशिश करें कि नेचुरल हो। जितने भी आर्टिफिशियल प्रोडक्ट्स लगाएंगे वाइटनिंग और बढ़ता है।
इसके ट्रीटमेंट क्या है मैम? जो लोग आपके पास आते हैं सफ़ेद बालों की शिकायत लेकर, तो उनके लिए क्या ट्रीटमेंट होता है?
इसके लिए कुछ मेडिसिन्स होती हैं, जैसे पाबा एक दवाई है जो हम केनाइटिस में यूज़ करते हैं, पर ये सब बाल का जो भी ट्रीटमेंट होता है काफ़ी लंबा टाइम चलता है, तो ये सात से आठ महीने तक पेशेंट को रेगुलर ट्रीटमेंट करना होता है, जिससे जितने पे रुका है वो रुका रह जाता है। रिवर्सिबल ये नहीं है, लेकिन जितने पे है उतने पे रुका रहता है।
तो फिलहाल के लिए इतना ही। उम्मीद है डॉक्टर साहिबा ने जो आपको बातें बताई हैं उसको आपने समझ लिया होगा। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। Doctor Saheb से आपके और क्या सवाल हैं हमें कमेंट कर या मेल के माध्यम से भेज सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।